नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है वीवो का मोबाइल और आपके पास वीवो का कोई सा भी मोबाइल है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में google assistant कैसे एक्टिव कर सकते हैं ताकि आप बिना फ़ोन को टच किए यहाँ पे आप अपना google assistant यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ओके गूगल, यहाँ पे अभी नहीं आ रहा ना, तो यहाँ पे आपको google assistant में सेटिंग करनी होती है। तो यहाँ पे आप सेटिंग में से भी जा सकते हैं और यहाँ से आप इसको टच करेंगे तो सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा, तो डायरेक्टली आप इसको क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल करके वॉइस मैच का जो ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और google assistant की लैंग्वेज भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। मैं, मैंने पिछली वीडियो में बता रखा था, इस वीडियो में मैं आपको बता दूँ कैसे करना है। हे गूगल पे आपको ऑन कर देना है, नेक्स्ट करेंगे, I agree पे क्लिक करेंगे, okay Google, okay Google, okay Google, okay Google. इसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। आपका ये एक्टिवेट हो चुका है, फिनिश पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद आपको इस पे क्लिक कर देना है, I agree पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, हे गूगल आपका एक्टिव हो चुका है। और इसके बाद यहाँ पे आप अगर आपका प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस पे चले जाएंगे और इसको यहाँ से आपका जो मॉडल है उसको आप यहाँ पे क्रॉस करके मतलब डिलीट कर देंगे, डिलीट वॉइस मॉडल पे। ठीक है, अगर किसी और का भी ऐड हो चुका है तो इसके बाद बैक कर देंगे। यहाँ से लैंग्वेज चेंज हो जाती है, हिंदी में करना चाहते हैं हिंदी में कर लेंगे, किसी और लैंग्वेज में करना है तो उसमें कर लेंगे। ओके गूगल, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आ गया। अलार्म सेट करना है सुबह पाँच बजे का,
Done. Your alarm called Karna Hai Subah is set for tomorrow at 5 a.m.
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा वर्क करता है ये। पाँच बजे का अलार्म भी सेट कर दिया है इसने और मैंने अपने फ़ोन को टच नहीं किया है और दोबारा से मैं करती हूँ। ओके गूगल, दिवाली कब की है?
Diwali in Delhi will be on Thursday, the 4th of November 2021.
आप यहाँ पे देख सकते हैं।
Date may vary.
तो ये इस टाइप से आपका google assistant वर्क करता है और आप इसे एक्टिव कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।